Nepal team में क्या चार हथियार है Bangladesh के खिलाफ के अकेले के दम पे मैच जिताएंगे क्षमता रखते हो, चार हथियार है नेपाल के। और Nepal team में क्या तैयारी होना चाहिए Bangladesh को हराने के लिए, जो कि गाइस Bangladesh कोई छोटी मोटी टीम नहीं है, जो कि Bangladesh अपने ग्रुप में टॉप करके आ रहा, नंबर टू पे फिनिश किया, जो कि Bangladesh को खाली इंडिया ही हरा पाया है और बाकी टीम ना आयरलैंड और यूएसए दोनों टीम नहीं हरा पाए थे, खाली इंडिया ही हरा पाए थे। 84 रन से इंडिया Bangladesh को हराया था, जो कि Bangladesh दो मैच जीत के ही वो टॉप करके आया और नेपाल के साथ इकतीस तारीख को भिड़ेगा। तो नेपाल क्या तैयारी करके आना पड़ेगा और क्या Nepal team का चार हथियार है, वो चार हथियार नेपाल को अकेले के दम पे मैच जिता देंगे, अकेले के दम पे मैच जिताएंगे क्षमता रखते हैं। जो कि गाइस Nepal team चाहेगा कि Bangladesh को हरा के सेमीफाइनल के रेस में बना रहे, क्योंकि Nepal team पहला मुकाबला अगर हार गया तो Nepal team का मनोबल डाउन हो जाएगा, खिलाड़ी लोग का मनोबल डाउन हो जाएगा और Nepal team फिर नीचे लग जाएगा, फिर उठना बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। जो कि Bangladesh का मैच जो है गाइस काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ही बड़ा मैच है हमारे लिए, Nepal team के लिए, नेपाल फैंस के लिए, क्योंकि Nepal team चाहेगा कि सुपर सिक्स में Bangladesh को हरा के सेमीफाइनल के रेस में बनाए रहे। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा तो लाइक भी करो, फॉलो भी करो, सब्सक्राइब करो, बिना देरी किए चलो गाइस वीडियो शुरू करते हैं। गाइस अगर Nepal team को Bangladesh को हराना है तो Nepal team जो गलती करके आया हुआ तीनों मैच में, वो गलती को दोहराना नहीं है। जो कि बैटिंग हमारा बहुत ही खराब हुआ गाइस तीनों ही मैच में, जो कि इजी मैच हम अफगानिस्तान के खिलाफ जीता हुआ मैच को हम लोग खुद फंसा लिए थे अपने गलती से। तो हमारे जो बैटर है, जो देव खनाल हो गए, गुलशन झा हो गए, अर्जुन हो गए, जितने हो गए, सबको जिम्मेदारी समझना पड़ेगा कि उनका क्या रोल है, बैटिंग से कैसे रन बना के Nepal team को देना पड़ेगा। जो कि Bangladesh कोई छोटी मोटी टीम गाइस नहीं, अगर एक भी गलती Nepal team किया तो वो गलती को फिर Bangladesh ऐसा पकड़ेगा कि Nepal team को हरा भी सकता है Bangladesh. जो कि गाइस Nepal team को अपना बॉलिंग बैटिंग सुधारना पड़ेगा, खिलाड़ियों को जिम्मेदारी से बैटिंग करना पड़ेगा और खिलाड़ियों को समझना पड़ेगा उनको टीम में क्या रोल है। अगर Nepal team Bangladesh के खिलाफ अगर हार गया गाइस तो फिर बहुत ही मुश्किल हो जाएगा सेमीफाइनल में पहुंचना, क्योंकि इंडिया बहुत मजबूत है, Bangladesh बहुत ही मजबूत है। तो Nepal team चाहेगा कि Bangladesh को हरा के सेमीफाइनल के रेस में बना रहे, क्योंकि गाइस Nepal team अगर बैटिंग अच्छा कर लिया तो बॉलिंग तो शानदार हमारा है ही है, क्योंकि बॉलिंग से हम लोग शानदार विकेट ले ही रहे हैं और स्पिनर हमारा शानदार रही है, फास्ट बॉलर शानदार रही है, तो हम बॉलिंग से उतना टेंशन नहीं। हमारा जो दिक्कत है गाइस, ज़्यादा से ज़्यादा जो दिक्कत है, जो ज़्यादा हमारा परेशानी है हमारा बैटिंग में है। खिलाड़ी, एक भी खिलाड़ी जिम्मेदार से बैटिंग नहीं कर पा रहा, एक भी खिलाड़ी सेंचुरी नहीं लगा पा रहा, एक भी खिलाड़ी क्रीज में टाइम नहीं दे पा रहा, अपना विकेट फेंक के चले जाते हैं क्रूशियल टाइम में, मेन मौके टाइम में अपना विकेट फेंक के चले जाते हैं। जैसे देव खनाल अफगानिस्तान के खिलाफ अपना विकेट फेंक के चले गए थे, अर्जुन भी अपना विकेट कभी कभी फेंक के चले जाते हैं, गुलशन झा पूरे World Cup में वो उनको फीका दिखाई दे, पूरे World Cup में जिम्मेदारी से बैटिंग नहीं किया, ना वो सीनियर खिलाड़ी की तरह वो रोल अदा किए। तो गुलशन झा का बहुत रोल अदा करना पड़ेगा Bangladesh के मैच में, देव खनाल को अपना रोल अदा करना पड़ेगा Bangladesh के मैच में, सीनियर खिलाड़ी को खड़ा होना पड़ेगा, जिम्मेदारी से बैटिंग करना पड़ेगा, जिम्मेदारी से कैप्टनसी करना पड़ेगा, जिम्मेदारी से फील्डिंग करना पड़ेगा, जिम्मेदारी से बॉलिंग करना पड़ेगा। अगर बैटिंग से हम साढ़े तीन सौ तीन सौ बोर्ड में लगा देंगे तो मैच जीत जाएंगे। अगर पहले बॉलिंग करते हैं गाइस तो दो सौ पचास, दो सौ साठ में अगर हम लोग अलाउड कर पाते हैं या रोक पाते हैं Bangladesh को तो हम मैच जीत पाएंगे। तो जीत कैसे पाएंगे, हमारे जो बैटर है उनको जिम्मेदारी से बैटिंग करना पड़ेगा, उनको क्या रोल उनको समझना पड़ेगा, क्योंकि बार बार ये मौका नहीं आता है। अगर इस मुकाबले में अगर आप खड़े होकर रन बना दे, इस मुकाबले में कोई हीरो बन गया, कोई मैच विनर बन गया गाइस, तो आने वाले समय में Nepal team को ये लीड भी कर सकते हो, इंटरनेशनल के टीम में इनको मौका भी मिल सकता है। तो ये बहुत बड़ा स्टेट है, बहुत ही बड़ा मौका है, बहुत ही बड़ा टाइम है कि अपना टैलेंट शो करें, अपना जो टैलेंट है उसको दिखाएं, पूरा दुनिया वालों के सामने रखें कि नेपाल में कोई टैलेंट का कमी नहीं है। तो गाइस अब हम बात कर लेते हैं कि क्या Nepal team का चार हथियार है कि वो अकेले के दम में मैच जिताएंगे, क्षमता रखते हैं। जो गाइस पहला जो हथियार है Nepal team का वो है दीपेश खंडल। दीपेश खंडल गाइस हर किसी को मालूम है, शानदार बॉलिंग करते हैं, स्पिनर बॉलिंग करते हैं, अपने स्पिन के जादू में हर किसी को बल्लेबाज को फंसा लेते हैं। जब दस ओवर खत्म हो जाता है तो स्पिन करने आते हैं, तो इन पे दारो मदार बहुत है दीपेश खंडल भी आके विकेट ले और Nepal team को मैच जिताएं। और दूसरा जो गाइस हथियार है Nepal team के, हर किसी को मालूम है गाइस आकाश चंद। आकाश चंद की जिम्मेदारी रहेगा कि नया बॉल से नेपाल टीम को विकेट लेके दें और Bangladesh के बल्लेबाजों को क्रीज में खड़े होने ना दें, ज्यादा से ज्यादा विकेट ले, पावर प्ले में तीन से चार विकेट लेके दें दीपेश खंडल और Nepal team को मैच जिताने का अहम भूमिका निभाएं। फिर मैं रखूंगा गुलशन झा को ही रखूंगा, क्योंकि गुलशन झा ऐसे एक लौते खिलाड़ी है कि गाइस मेन मौके में आकर रन बना के देते हैं, ये पूरे World Cup में फीके रहे। मुकाबला Bangladesh के खिलाफ होने वाला, उसमें हम लोग उम्मीद रखेंगे कि गुलशन झा बॉलिंग से विकेट लेके दें और बैटिंग से भी रन बना के दें, अकेले के दम पे नेपाल टीम को मैच भी जिता के दें, नया बॉल से विकेट लेके दें। और जब बैटिंग का उनका टाइम आया गुलशन झा का तो बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करके दे, बैटिंग से भी रन बना के दे, जिम्मेदारी से बैटिंग भी करे गाइस। तो लास्ट जो गाइस मैं रखूंगा नेपाल का जो हथियार रखूंगा, हथियार तो पूरे हैं, ग्यारह ग्यारह खिलाड़ी है गाइस, तो मैं रखता हूं तिलक भंडारी को। तिलक भंडारी को कोई नहीं भूल सकता, तिलक भंडारी गाइस बैटिंग भी कर लेते हैं, बॉलिंग भी कर लेते हैं, ऑलराउंडर भी है, तो उनको कोई नहीं भूल सकता क्योंकि वो जबरदस्त बॉलिंग भी कर लेते हैं, जबरदस्त बैटिंग भी कर लेते हैं। तो मैं रखता हूं तिलक भंडारी को, इसलिए मैं रखता हूं गाइस कोई यंग खिलाड़ी है, नए खिलाड़ी है, प्रेशर को ऑब्जर्व करना जानते हैं, प्रेशर को हैंडल करना जानते हैं, तो उनसे भी बहुत उम्मीद रहेगा बॉलिंग से विकेट लेके दे, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट करे, बैटिंग से भी रन बना के देगा, लोअर ऑर्डर अगर रन बना देगा, टॉप थ्री से अगर कोई खड़ा होकर लंबे पारी खेला तो हम Bangladesh को गाइस हरा सकते हैं, World Cup में इतिहास रख सकते हैं और World Cup में हम सेमीफाइनल के रेस में बने रहेंगे अगर हम Bangladesh को हरा देते। तो ये चार बड़े हथियार थे और नेपाल टीम को काम करके आना पड़ेगा अपने कमजोरी पे, क्या उनका कमजोरी है, किस पे वो लेक कर रहे हैं, क्यों उनको हार मिलता है, क्यों उनका विकेट गिर जाता है, क्यों खड़े नहीं हो पाते, कोई खिलाड़ी क्रीज में नहीं खड़ा हो पाता है, तो ये सब पे काम करके आना पड़ेगा। क्या तीनों मैच से सीख के अगर आएंगे तो Bangladesh को गाइस हम लोग हरा देंगे। तो गाइस अगर आपको क्या लगता है कि Nepal team Bangladesh को हरा पाएगा, नहीं हरा पाएगा, तो कमेंट कर सकते हो और लाइक भी कर सकते हो, अपना राय बता भी सकते हो, कमेंट भी कर सकते हो। अगर गाइस इसमें से चार से हथियार से कौन बड़े सबसे ज़्यादा हथियार हैं तो भी आप कमेंट कर सकते हो और लाइक भी कर सकते हो, फॉलो भी कर सकते हो, सब्सक्राइब भी कर सकते हो। तो गाइस आई होप जो इकतीस तारीख को मैच होने वाला Bangladesh के खिलाफ वो मैच हम लोग जीते हैं और सेमीफाइनल के रेस में हम लोग गाइस बने रहे। अगर गाइस वीडियो अच्छा तो लाइक भी करो, सब्सक्राइब भी करो, फॉलो भी करो। Thank you for watching guys, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।